नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि UPTET 2021 के लिए पर्यावरण अध्ययन का चौथा प्रैक्टिस सेट देखेंगे। इसके पहले तीन प्रैक्टिस सेट हम लोग हल कर चुके हैं। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सभी प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहां से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं।
दोस्तों Unacademy पे UPPSC और UP triple S C exam के लिए मेगा subscription ऑफर चल रहा है। यदि अभी आप 12 मंथ का subscription लेते हैं Unacademy पे तो आपको 2 मंथ का एक्स्ट्रा subscription दिया जा रहा है। यदि आप 24 मंथ का subscription लेंगे तो आपको 4 मंथ का एक्स्ट्रा subscription जो है मिल रहा है। तो ये ऑफर अभी सीमित समय के लिए है, आप जो है लाभ उठा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद Unacademy पर ही विजेता UPPSC Prelims का जीएस पेपर फर्स्ट का टेस्ट सीरीज जो है कराया जा रहा है, जिसमें फर्स्ट रैंक वालों को जो है आप देख सकते हैं फिटबिट वॉच, लेनोवो टैबलेट दिया जाएगा। सेकंड रैंक वालों को बोट स्मार्ट वॉच दिया जा रहा है और थर्ड रैंक वालों को अमेजन वाउचर 1000 का दिया जा रहा है और फोर्थ रैंक वालों को 50 से 25% तक जो है स्कॉलरशिप वो 1 ईयर के लिए जो है subscription दिया जा रहा है आपको Unacademy पर। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है टेस्ट, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। उसके बाद लक्ष्य UPPSC 2022, जिसमें आपको 12 महीने में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा की जो है कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी। और आप देख सकते हैं Unacademy के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा जो है पूरे सिलेबस को कवर कराया जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और ये 10 नवंबर से जो है बैच शुरू हो रहा है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और जो यदि आप Unacademy पे जो है subscription लेते हैं तो हमारा रेफरल कोड यूज कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको जो है 10% का डिस्काउंट वहाँ पे जो है एडिशनल मिल जाएगा। तो ये रेफरल कोड जरूर यूज कीजिएगा Examlearner. बाकी डिस्क्रिप्शन में भी आपको जो है लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल जरूर कर लीजिएगा आप लोग प्ले स्टोर पे जा करके।
तो पहला क्वेश्चन है पर्यावरण अध्ययन का कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत-, असत्य है। यहाँ पे चार विकल्प दिया गया है, इसमें असत्य कथन पूछा गया है, कौन सा है। तो पहला जो दिया गया है कि भारतीय पशु कल्याण बोर्ड पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अधीन स्थापित है, तो ये आपका जो है गलत है। यहाँ पे भारतीय पशु कल्याण बोर्ड ये देश में पशुओं के कल्याण को बढ़ावा देने और पशु कल्याण कानूनों पर एक सांविधिक सलाहकारी निकाय है और इसकी स्थापना पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 की अनुच्छेद 4 के तहत की गई थी। तो पहला ही यहाँ पे क्या है, असत्य है, यानी कि गलत है। बाकी दूसरा जो दिया गया है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एक सांविधिक निकाय है, बिल्कुल सही है। और सी है कि भारत में वन संरक्षण अधिनियम 1980 में पारित किया गया, ये भी सही है। और डी ऑप्शन है वन अनुसंधान संस्थान की स्थापना उत्तराखंड के देहरादून जिले में वर्ष 1906 में की गई थी, तो ये भी आपका सही है। गलत कौन सा है, यानी कि ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्वाशियोरकर रोग किस, किसकी कमी से होता है? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा आप देख सकते हैं बी ऑप्शन, प्रोटीन की कमी से जो है क्वाशियोरकर रोग होता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। इसमें कोबाल्ट एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में उपस्थित होता है। अगला जो प्रश्न है जड़ों का प्रमुख कार्य है, तो जड़ों का प्रमुख कार्य यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी, यानी कि पौधों को मिट्टी में स्थिर रखती है यह और जल तथा खनिज अवशोषित करती है और मृदा अपरदन को रोकती है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि पौधे का वह भाग जो जमीन से बाहर की ओर निकलता है क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है प्ररोह। ये विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। पौधे का वह भाग जो जमीन से बाहर ऊपर की ओर निकलता है वह प्ररोह कहलाता है और इसमें तना, पत्ते, फूल, फल आदि विकसित होते हैं और प्ररोह ये सदा ऊपर की ओर ही बढ़ता है ताकि भोजन बनाने के लिए सूर्य का प्रकाश प्राप्त कर सके। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में वन्य जीव सप्ताह कब से कब तक मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो से लेके आठ अक्टूबर तक। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रसिद्ध बटेश्वर मेला यानी कि पशु मेला लगता है? तो ये लगता है आगरा जिले में। ये काफ़ी जो है फेमस है आगरा का बटेश्वर मेला, जो कि पशु का मेला है, ये आगरा जनपद में लगता है। अगला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के किस जिले में आंवला तथा उससे संबंधित उद्योग विकसित है? तो यह प्रतापगढ़ में। आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला जो कि आंवले के उत्पादन में सबसे पहले स्थान पे है तो वह प्रतापगढ़। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है भारी जल यानी कि डी टू ओ का उपयोग किया जाता है, तो इसका सही विकल्प होगा डी ऑप्शन, उपयुक्त सभी यहाँ पे सही हो जाएगा। भारी जल यानी कि डी टू ओ का उपयोग ड्यूटेरियम निर्माण में, नाभिकीय संयंत्रों के अध्ययन में और रासायनिक अभिक्रियाओं की क्रियाविधि के अध्ययन में किया जाता है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा सभी में। अगला जो प्रश्न है जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ है? तो ये गुजरात के कच्छ में है। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। जंगली गधों का अभ्यारण्य गुजरात राज्य के कच्छ के रण में स्थित है और यह भारत का जो है सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी। अगला जो प्रश्न है विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो जल दिवस मनाया जाता है बाईस मार्च को और पृथ्वी दिवस ये पूछ लिया जाए तो ये बाईस अप्रैल को मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है आपका कि राष्ट्रीय जलमार्ग वन का विस्तार है कहाँ से कहाँ तक? तो इसका विस्तार है वर्तमान में प्रयागराज नाम हो गया इलाहाबाद का, इलाहाबाद से हल्दिया, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इलाहाबाद का नाम आपको पता होगा प्रयागराज कर दिया गया, तो प्रयागराज से लेके पश्चिम बंगाल के हल्दिया तक जो राष्ट्रीय जलमार्ग एक का विस्तार है। और इसकी कुल लंबाई देखा जाए तो 1620 किलोमीटर ये जलमार्ग है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है, सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है, तो ये अहमदाबाद में स्थित है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है, वायु में ऑक्सीजन की मात्रा है कितने प्रतिशत? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, 21 प्रतिशत। वायु में ऑक्सीजन की मात्रा 21 प्रतिशत है, सर्वाधिक है नाइट्रोजन, आपको पता होगा नाइट्रोजन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है 78 परसेंट के करीब, और ऑक्सीजन पाया जाता है 21 प्रतिशत के करीब। और कार्बन डाइऑक्साइड पूछा जाए तो zero point zero three percent के करीब जो है कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू पाया जाता है वायुमंडल में। अगला प्रश्न है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कार्यक्रम किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये शुरू हुआ था वर्ष 1973 में। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हमेशा पूछा था, याद रखिएगा। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी 1973 से। और अगला प्रश्न देखते हैं कि बालकों के समाजीकरण में खेलों का क्या योगदान है? तो इसमें जो सही हो जाएगा आपका ये ऑप्शन सही होगा कि बालक सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुकूल समायोजन सीख सकता है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न है, अमरकंटक पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? तो यहाँ से निकलती है नर्मदा नदी। डी विकल्प सही हो जाएगा। नर्मदा नदी ये मध्य प्रदेश में अमरकंटक पहाड़ी से निकल करके पश्चिम की ओर करीब 1312 किलोमीटर लंबाई में यह प्रवाहित होती हुई जाके अरब सागर में ये गिरती है। नर्मदा और ताप्ती दो ऐसी नदियां हैं जो कि ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, ये एस्चुरी का निर्माण करती हैं और ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं और ये अरब सागर में जाकर के गिरती हैं और ये भ्रंश घाटी से भी प्रवाहित होती हैं। तो प्रश्न पूछा जाता है भ्रंश घाटी से प्रवाहित होने वाली नदियां कौन सी हैं? तो नर्मदा और ताप्ती दो ऐसी नदियां हैं। अगला प्रश्न है, भारत की कौन सी नदी हिमालय की सभी श्रेणियों को काटती है? तो है सतलज नदी। सी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। सतलज नदी हिमालय की श्रेणियों को काटकर एक गहरे गार्ज का निर्माण करती हैं और आगे चलकर यह ब्यास नदी में मिल जाती है सतलज नदी। अगला प्रश्न है, यमुना नदी उत्तर प्रदेश के किस जिले से होकर बहती है? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। यमुना नदी उत्तर प्रदेश के आगरा, मथुरा, इटावा ये सभी जिलों में जो है बहती हैं और डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। और ये आखिर के प्रयागराज में गंगा नदी में जो है मिल जाती है। अगला प्रश्न है, वर्षा के जल को अम्लीय बनाने के लिए मुख्यतः उत्तरदायी है?
तो वह पे जो है देख सकते हैं डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी, सल्फर डाइऑक्साइड भी, नाइट्रोजन ऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड, ये सभी जो है उत्तरदायी हैं वर्षा के जल को अम्लीय बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयुक्त रसायन कौन सा है? तो वह है सिल्वर आयोडाइड, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। कृत्रिम वर्षा के लिए उपयोग किया जाने वाला रसायन जो है वह है सिल्वर आयोडाइड। और अगला क्वेश्चन देखते हैं कि बायोगैस का मुख्य घटक कौन सा है? तो बायोगैस का मुख्य घटक है मीथेन, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और बायोगैस में लगभग पचपन प्रतिशत से लेकर के सत्तर प्रतिशत तक मीथेन गैस होता है। तो यहाँ पे मुख्य घटक पूछा गया है, मीथेन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सतत मूल्यांकन से आशय है, तो ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे सतत मूल्यांकन, यानी कि सत्र में समय समय पर छात्रों की शैक्षिक उपलब्धियों के मूल्यांकन से जो है तात्पर्य है सतत मूल्यांकन का, तो बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो यह है बन्नरघट्टा जैविक उद्यान जो कि बेंगलुरु में है, कर्नाटका में। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ये भारत का प्रथम तितली उद्यान है। अगला प्रश्न है, मूल्यांकन की किस विधि में किसी वस्तु, प्राणी अथवा क्रिया की विशेषताओं को आंखों से देखकर और मन मस्तिष्क से समझकर मानक शब्दों में प्रकट करने से होता है? तो वह अवलोकन, बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। मूल्यांकन की अवलोकन विधि में किसी वस्तु, प्राणी अथवा क्रिया की विशेषताओं को आंखों से देखकर और मन मस्तिष्क से समझकर मानक शब्दों में प्रकट करने से होता है, तो अवलोकन होगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लिखित है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होगा? तो ये है अनुच्छेद चौंसठ में, बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौंसठ में यह वर्णित है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होगा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है। अगला प्रश्न है, पर्यावरण शिक्षा औपचारिक विधि है, तो यहाँ पे जो सही होगा डी ऑप्शन उपयुक्त सभी। पर्यावरण शिक्षा की औपचारिक विधि में पाठ्यपुस्तक विधि भी आएगा, प्रयोग प्रदर्शन भी और कहानी विधि भी। और अगला क्वेश्चन है कि विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है, तो आप सबको पता होगा प्रत्येक वर्ष 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। और अगला प्रश्न है, पेट्रोल चालित कार से उत्सर्जित सर्वाधिक जहरीली गैस कौन सी है?
तो यह है कार्बन मोनोऑक्साइड, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ये सर्वाधिक जो है जहरीली गैस है जो कि पेट्रोल चालित जो है कार से ये उत्सर्जित होती है, यानी कि निकलती है। अगला प्रश्न है, भारत में अप्पिको आंदोलन का कहाँ प्रारंभ हुआ था? तो चिपको आंदोलन आप लोगों ने सुना होगा जो कि उत्तराखंड से शुरू हुआ था, लेकिन अप्पिको आंदोलन की शुरुआत जो हुई थी वह कर्नाटक से हुई थी और यह उन्नीस सौ तिरासी में इसकी शुरुआत हुई थी। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। तो दोस्तों ये था आपका पर्यावरण अध्ययन का चौथा प्रैक्टिस सेट। इसके पहले तीन प्रैक्टिस सेट जो है अपलोड कर दिया गया है। जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको वहाँ से सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।